पूर्व केंदी मंत्री मुक्तार अबास नकवी अपने पैतरी गाउं प्रयागराज के हंडिया तैसील अंतरकत भधारी पहुचे हर साल की तरह यस साल भी ताजिया को कंदा दिया करब्ला भी गए पूर्व मंत्री मुक्तार अबास नकवी हर साल मोहरम पर अपने गाउं हिया कर ताजिया को कंदा देते हैं मंगलवाद दुपहर बारा बचे वाग गाउं पहुचे रहे वह उपश्णू वाग गाउं के लोगों से मुलाकात की इसके बाद वाद प्रयाक राज़ खेले रबाना हो गए जारे के साथ चुनाव लड़ेगी क्योंकि जिस साथ से अमरिक बहुत साव आप लोग मना रहे हैं बारतियन्ता पार्टी का राज़्टवाद हमेशा संकल्प भी रहा है और संदेश और संदेश के साथ बारतियन्ता पार्टी आगे बढ़ती रही है 2024 हो या आने वाला कितना भी चुनौतियां हो या चुनाव हो उसमें जो संकल्प है वो संकल्प है राश्टवाद का और समावीशी विकास का सर्वेस्पस्टिश रश्टवाद का लिकिन दूसरी पार्टी आप इसी की नकल कर रही है तो लगता नहीं कि अब कि अब लोग इस राश्टे भी जा रहा है लेकर जब आप लोग राश्टवाद की बात करते हैं इत्ता की बात करता है तो इसमें स्रीकान त्यागी जैसे मैंटर वो लगता नहीं जो अपने आपको BGP का नेता बताते हैं तो यह वी फानून है फानून अपना काम करेगा और जो भी हो इसमें कौन में नाम किसी का मी नहीं आप चाहते हैं फानून के तहत कड़े प्रावधाम में कारवाई पोड़ी जैसे भी नहीं खराब होती पार दी जैसे जो भटनाय है उत पर कारवाई की जैसे विपक्ष यह कह रहा है कि हमने महारास्ट का बदला बिहार म पर देखे मुझे लगता है कि कुछ लोगों को जो है फैमी में कोई बुराई नहीं हो और उन्हें अगर यह लगता है कि जन्ता इस तरह के गलत फैमियों से किसी तरह से पर्मीत होगी तो नहीं है नुक्सान नहीं होगा भरती जन्ता पार्टी को दुहजार चौवज में नितिश कुमार का चला जाना जो बड़े सही होगी थे नितिश कुमार नेकि जो इस समय बिहार में हो रहा है वो अच्छा है जो आगे होगा वो उससे प्रेश को बिपक्ष जो है वह वह प्राइम नि कर दो प्रेश को क思 दो डामर कर देखंगya जो ठीकि अ